नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए कुछ धमाकेदार टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ। वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, पसंद आए तो दोस्ती के साथ शेयर करना ना भूले। तो यहाँ पे हमारी सबसे पहली और ज़रूरी टिप है बच्चों के लिए। अक्सर क्या होता है ना, बच्चों के हम जब नए कपड़े लेके आते हैं तो ये पूरा जो इलास्टिक होता है वो बहुत ज़्यादा टाइट होता है और बच्चों को चुभने लगता है। बच्चों को भी तकलीफ होती है, वो रोने लगते हैं या फिर उनके वो जगह ना लाल हो जाती है, स्किन बहुत रेड हो जाती है। तो ये दिक्कत अगर आपके साथ होती है तो देखो नए कपड़े को तो फेंक तो नहीं सकते या ज़बरदस्ती पहनाओगे तो बच्चों को तकलीफ हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कुछ ऐसा बर्तन लेना या फिर बाल्टी लेनी है, डिब्बा भी ले सकते हो जो कि आपके ये जो कपड़ा है उसके साइज से बड़ा हो। तो इस तरीके से बस उसको पहना दीजिए इलास्टिक के साइज़ के हिसाब से। तो ये देखिए बहुत ही आराम से इसमें चला गया है। अब इसे हम दो घंटे के लिए या फिर रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और आप देखोगे ये लूज़ हो जाता है। ज़्यादा भी लूज़ नहीं होगा कि बिल्कुल आप इसे पहना ही नहीं पाओगे। बिल्कुल आपको जितना चाहिए उसके हिसाब से आप बर्तन छोटा बड़ा ले सकते हो, उससे हिसाब से ये बड़ा हो जाएगा। और जैसे आप बच्चों को पहनाओगे ना अच्छे से उनको आ भी जाएगा। और साथ ही में आप देखोगे इलास्टिक बिल्कुल भी चुभेगा नहीं, स्किन रेड नहीं होगी। ज़रूर ट्राई कीजिए, इससे ना कपड़ा ज़्यादा ख़राब भी नहीं होता है और आप उसे पहन भी पाओगे। और यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है वो है चावल के लिए। डेली हमारे घर में चावल तो बनता ही है। इस तरीके से हम चावल को अच्छे से धो के लेते हैं। जब भी चावल को धोते हैं तो इसमें से सफ़ेद पानी निकलता है। अब देखिए ये जो पानी होता है इसे हम फेंक देते हैं, एक दो बार चावल को धो देते हैं। धोए हुए चावल का ये सफ़ेद पानी आपके बहुत सारे काम आ सकता है। इसका जो यूज़ है ना वो देख के आप हैरान हो जाओगे। उससे पहले आप अगर चैनल पर नए आए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे यूजफुल वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। और ये देखिए सफ़ेद पानी हमने एक बाउल में निकाल लिया है। आपके घर में प्लांट ऐसे होंगे जो कि आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, उसकी केयर भी करते हैं, पर वो अच्छे से ग्रोथ नहीं करते या फिर फ्लावरिंग नहीं होती। जैसे कि मनी प्लांट भी ग्रीन रखने के लिए या फिर ग्रोथ बढ़ाने के लिए आप उसमें ये पानी डाल सकते हो। वैसे भी रेगुलर हम दूसरा पानी डालते ही है, तो उस जगह पर बस आपको ये पानी डालना है जिसकी कि आपके फ्लावर बहुत ही अच्छे से ग्रीन रहेंगे, ग्रोथ आएगी और हेल्दी प्लांट आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही में आप देखोगे जो फ्लावर वाले प्लांट होते हैं ना उसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छे से होती है। गुलाब में भी आप इसे जरूर डालिए, बहुत ही कमाल का रिजल्ट मिलता है। डेली तो डालने की जरूरत नहीं है, बस हफ्ते में एक बार भी डालोगे ना तो भी आप देखोगे बहुत अच्छा कमाल का रिजल्ट मिलता है। और ट्रिक पसंद आई हो तो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप कौन सी है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी मूंगफली ली है और मूंगफली को हमें थोड़ा सा बारीक करना है, ज़्यादा पाउडर भी नहीं बनाना, बड़े बड़े ही थोड़े से इसमें हम रखेंगे हिस्से। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसे थोड़ा सा बारीक कर लिया है। अब देखिए हमारे घर में जब भी कढ़ी बनती ना, खासकर सर्दियों में कढ़ी गरम गरम पीने का मजा ही कुछ अलग होता है। जब भी आप कढ़ी बनाते हो तो बस उसमें दो चम्मच आप डाल दीजिए मूंगफली का पाउडर, तो आप देखोगे बहुत ही अच्छे से इसका जो टेस्ट है ना वो आता है। एक बार कढ़ी बनाते हो तो ये जरूर ट्राई कीजिए, आप देखोगे हमेशा इसी तरीके से आप बनाओगे, बहुत ही टेस्टी लगती है। और यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है वो है तिल के लिए। अभी जैसे मकर संक्रांति आ रही है, सर्दियों में गुड़ और तिल खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाता है और हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। तो देखिए, जब भी हम इस तरीके से बहुत सारे तिल लेके आते हैं, आप देखना ये बहुत ही जल्दी ख़राब भी हो जाती है क्योंकि इसमें जाली कीड़े बहुत जल्दी लग जाते हैं। तो अगर आपको ज़्यादा दिन तक तिल स्टोर करके रखने तो आपको एक छोटा सा काम करना है, इस डिब्बे में आपको डालना है थोड़ा सा नमक। आप सोचोगे अगर इसमें हमें कुछ लड्डू बनाने मीठे वाले तो नमक तो फिर ख़राब कर देगा, तो बिल्कुल भी नहीं। जब भी आप इसका यूज़ करना चाहोगे तिल का तो आपको ये छन्नी लेनी है और इस तरीके से छान लेना है। तो आप देखोगे सारा का सारा नमक निकल जाता है और इससे आपके जो तिल है ना वो भी अच्छे से रहेंगे, नमक भी निकल जाएगा। ज़रूर ट्राई कीजिए, इससे आप बहुत दिनों तक तो इसे अच्छे से स्टोर कर पाओगे। और देखिए, कई बार ज़्यादा लेके आते हो ना तो ख़राब होने के चांसेस होते हैं, तो ये ज़रूर करना चाहिए। ट्रिक पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है टेप के लिए। आपको भी कभी ना कभी ये दिक्कत आई होगी कि जो टेप का सामने वाला हिस्सा होता है ना वो नहीं मिल पाता, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है और इमरजेंसी में काम करना हो तो कुछ तो टिप्स एंड ट्रिक्स हमें ज़रूर होने चाहिए। तो ये देखिए, हमारे पास जो पेंसिल है ना उसका हम यूज़ कर सकते हैं। बस आप यहाँ पे टेप के ऊपर एक बार पेंसिल घुमा दीजिए तो आप देखोगे एक जैसे घुमाओगे ना एक लाइन वहां पे बन जाएगी जहां पे एक कट लगा हुआ है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से जहां भी थोड़ी बहुत मुझे लाइन दिखाई दी ना तो मैंने ज़्यादा पेंसिल को वहां पे रब किया तो ये पूरा निकल के बाहर आ गया कि यहाँ से आप इसे निकाल सकते हो। ज़रूर ट्राई कीजिए, मतलब इतनी लाइन आपको पूरी खींचने की ज़रूरत नहीं है, बस मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पे पूरी लाइन खींची, वरना पेंसिल एक बार घुमाओगे ना तो आपका इसका सामने वाला सिरा नजर आएगा। और यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है वो है ऑयल के लिए। अक्सर कहीं पे ऑयल गिर जाता है ना तो हमारा काम दुगना हो जाता है, क्योंकि इसे साफ करने में एक तो सारा कपड़ा भी गंदा हो जाएगा, ऑयली उसे धोना पड़ेगा, साथ ही में कुछ हाथ भी खराब होंगे, ज़मीन भी ऑयली हो जाएगी। तो इसके लिए आपको यूज़ करना है नमक, जिससे कि आपका कपड़ा भी गंदा नहीं होगा और जहाँ भी जितना भी ऑयल गिरा है ना सारा का सारा खत्म भी हो जाएगा। देखिए यहाँ पे नमक मैंने इसलिए यूज़ किया है क्योंकि ये सस्ता होता है, चाहो तो आप आटा भी यूज़ कर सकते हो, वैसे आटा ख़राब हो जाएगा, इसलिए मैंने नमक का यूज़ किया। नमक भी बहुत ही बढ़िया काम करता है। तो ये देखिए नमक पूरा यहाँ पे मैंने डाल दिया है, दो तीन मिनट रख दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, बस हाथों से इसे साइड करना है। आप देखोगे सारा का सारा ऑयल निकल जाएगा और पूरी जो आपकी प्रोसेस थी ना ऑयल क्लीन करने की वो भी ख़त्म हो जाएगी, मतलब टाइम भी सेव हो जाएगा और काम भी हमारा कम हो जाएगा। तो ये देखिए कपड़े से मैं इसे साइड कर रही हूँ, हाथों से भी आप कर सकते हो, बिल्कुल भी ऑयल दिखाई नहीं देगा। बहुत ही कमाल की ट्रिक है और आप ये वीडियो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि कभी ना कभी इस तरीके की छोटी मोटी प्रॉब्लम हमारे साथ होती है, तब हमारे पास ये स्मार्ट ट्रिक्स होने चाहिए जिससे कि पैसों की बचत होगी और मेहनत भी कम लगेगी। तो ये देखिए पूरा जो ऑयल है ना सारा का सारा नमक में आ गया है और नमक भी वैसे सस्ता भी होता है तो आप इसे फेंक भी सकते हो या फिर किसी क्लीनिंग में भी इसका यूज़ हो जाएगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिए, मैंने तो इसे बहुत ही आसानी से निकाल लिया है। थोड़ा सा ही ऑयल था, अगर कभी ज़्यादा भी ऑयल गिर गया ना तो भी आप ये ट्रिक फॉलो कर सकते हो। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है, इसके लिए मैंने तवा गैस के ऊपर रखा है, गैस को ऑन किया है और थोड़ा सा डाला है वाशिंग पाउडर। उसके बाद यहाँ पे हमें डालना है एक ग्लास पानी।
ये प्रोसेस आप किसी बर्तन में भी कर सकते हो। तवे पे मैंने यहाँ पे इसलिए क्योंकि मेरा डबल फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि ये जो सॉल्यूशन हम बना रहे हैं ना, ये तो हम घर में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, साथ ही में हमारा ये तवा भी क्लीन हो जाएगा। तो ये देखिए, इसके अंदर मैंने वाशिंग पाउडर डालने के बाद डाला है थोड़ा सा नींबू। चाहो तो आप नींबू के छिलके भी डाल सकते हो, जो यूज़ किए हुए छिलके होते हैं ना, उसे आप दो चार डाल दीजिए, या फिर एक दो नींबू है तो उसका भी रस डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पे डालना है हमें खाने वाला सोडा एक चम्मच के करीब, और इसे पानी को अच्छे से हम बॉयल होने देंगे। ये हमारा बन जाएगा एक सोल्यूशन जो कि आप इसे साल भर के लिए भी रखोगे ना तो भी खराब नहीं होगा, और जब चाहे वैसे आप यूज़ कर सकते हो, जिससे कि पैसे की भी बचत होगी और हमारा जो भी परेशानी है या फिर दिक्कत है वो भी दूर हो जाएगी। तो ये देखिए यहाँ पे ना इसको अच्छे से मैंने उबाल लिया है और गैस हम अब बंद कर देंगे और ये जो सोल्यूशन है एक बर्तन में निकाल लेंगे। एक बर्तन में मैं इसलिए निकाल रही हूँ ताकि ये ठंडा जल्दी से जल्दी हो जाए। ठंडा होने के बाद इसे हम बॉटल में भरने वाले। तो और एक बात देखिए, यहाँ पे सोल्यूशन तो हमने साइड कर लिया है, उसका तो यूज़ ज़रूर देखेंगे कि कैसे क्या करना है। पर उससे पहले देखिए ये जो तवा है ना, ये पूरा गर्म है, तो गरम तवे में ही हमें एक प्रोसेस करनी है जिससे कि हमारा ये तवा बिल्कुल साफ हो जाएगा। तो ऊपर से तो देखने को देखिए साफ ही दिख रहा है तवा, पर ये जो गंदगी है ना कैसे निकलती है मैं आपको ये दिखाती हूँ। उससे पहले देखिए ये सॉल्यूशन जो हमने बनाया ना, उसे आप एक बॉटल में निकालिए, जिससे कि आप उसे जब चाहे वैसे यूज़ कर पाओगे। कई बार आपने देखा होगा हमारे हाथों में ना बर्तन मांजते टाइम बहुत ज़्यादा खुजली होती है या फिर रेड हो जाते हैं हाथ, या फिर स्किन निकलने लगती है। बहुत लोगों को जो बर्तनों के साबुन होती है ना उससे एलर्जी होती है, तो उसके लिए आपको बर्तन का साबुन यूज़ करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मतलब ये जो हमने सोल्यूशन बनाया ना, इससे आप बर्तन साफ कर सकते हो। एक तो हमारे जो बर्तन है ना वो भी साफ निकलेंगे, क्योंकि आपने कई बार देखा होगा कितनी भी साफ बर्तन धो लो उस पर सफ़ेद निशान पड़ जाते हैं, सारे के सारे सफ़ेद निशान भी मिट जाएंगे। मतलब ज़्यादा आपको साफ भी नहीं करना पड़ेगा और सफ़ेद निशान भी नहीं पड़ेंगे, साथ ही में बर्तन भी साफ हो जाएंगे और अगर आपको साबुन से एलर्जी है तो वो भी आपकी दिक्कत दूर हो जाएगी। तो ये देखिए गरम तवे को ही मैंने थोड़ा सा स्क्रबर से इस तरीके से साफ किया और ये देखिए इतनी गंदगी निकल रही है। बहुत ही ज़्यादा ये कमाल का सोल्यूशन है, आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो देखिए कितना ज़्यादा ये कालापन गंदगी निकल चुकी है और ये जो सोल्यूशन है ना, आप देखोगे साबुन के मुकाबले बहुत टाइम तक चलता है। अक्सर आपने देखा होगा जो बर्तन का साबुन होता है ना, उसमें क्या पानी थोड़ा सा गिर के वो गल के बहुत जल्दी खत्म हो जाता है। उसके मुकाबले ये जो सोल्यूशन है ना, वो बहुत दिनों तक आपके बर्तन साफ करने के काम आएगा। साथ ही में आप देखोगे ये जो आपको दिक्कत हो रही थी कि ज़्यादा बर्तन पानी से साफ करो फिर ही वो सफ़ेद निशान जाएंगे, वो भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और देखिए झाग भी बहुत ही अच्छे से निकल रहा है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। इस सोल्यूशन से आपके बहुत सारे काम भी आसान हो जाएंगे, पैसों की बचत भी होगी और जो आपके हाथों में दिक्कत हो रही थी वो भी नहीं होंगी। और आपको सबसे ज़्यादा कौन सी ट्रिक अच्छी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे यूजफुल वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। और हाँ, पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से thank you. तो चलिए फिर मिलते हैं।